हे एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब मज़े में होंगे, बढ़िया होंगे। और आज की क्लास है एक रीडिंग प्रैक्टिस की क्लास, यानी कि अंग्रेजी पढ़ने की क्लास। देखो, अंग्रेजी पढ़ने की क्लास जो है वो प्रैक्टिस करने वाली बात होती है, है ना। आप जैसे जैसे जितना ज़्यादा ज़्यादा प्रैक्टिस करते जाओगे आपको ऑटोमेटिकली चीज़ें जो हैं याद होती चली जाएंगी और समझ में आती चली जाएंगी। तो चलिए आज की कहानी का जो शीर्षक है, यानी कि आज का जो टाइटल है वो है हेन लेज गोल्डन एग, यानी कि सोने का अंडा देने वाली मुर्गी। ठीक है, एक मुर्गी जो क्या करती है, सोने का अंडा देती है। या, मतलब सच में? चलिए देख लेते हैं कहानी में सच में या झूठ में। वंस अपॉन अ टाइम, तो इसको क्या हम लोग समझते हैं, इसको इसको कैसे पढ़ते हैं कि एक समय की बात है कि एक बार की बात है, है ना, एक समय की बात है। और आपने देखा होगा मैक्सिमम स्टोरीज जो होती है ना वो इसी तरीके से शुरू होती है, है ना, एक समय की बात है, वंस अपॉन अ टाइम। ठीक है, उसके बाद in a small village, in यानी कि में, ए यानी कि एक, स्मॉल यानी कि छोटा या छोटे, यहाँ पर छोटे के संदर्भ में इस्तेमाल हो रहा है क्योंकि उसके बाद विलेज लगा हुआ है, गांव, है ना, एक छोटे से गांव। ठीक है, there lived a poor farmer named Pappu. ठीक है, देयर का मतलब, देयर का मतलब होता है वहां, लिव्ड, लिव का ये वर्ब फॉर्म है, लिव्ड, है ना, यानी कि रहता था। कौन? अ पुअर फार्मर, एक पुअर यानी कि गरीब, गरीब, फार्मर यानी कि किसान। ठीक है, एक गरीब किसान, नेम्ड, नेम होता तो सिर्फ नाम रहता, नेम्ड है तो नाम था। ठीक है, नाम था क्या? पप्पू। ठीक है, एक गरीब किसान था जिसका नाम क्या था? जिसका नाम था पप्पू। ठीक है, तो इसका नाम था पप्पू। तो एक गरीब किसान रहता था जिसका नाम क्या था? जिसका नाम था पप्पू। तो एक समय की बात है, एक छोटे से गांव में एक गरीब किसान रहता था जिसका नाम था पप्पू। ठीक है, He had a small but satisfied life. ठीक है, तो यहाँ पर ही हैड का, ही हैड के तरफ तरह से इस्तेमाल हो रहा है, तो मतलब he had a small but satisfied life, ठीक है। तो उसका या उसके, हैड अ स्मॉल, स्मॉल का मतलब छोटा है ना, हैड का मतलब पास था, क्या, एक छोटा लेकिन, बट का मतलब क्या होता है, लेकिन, सेटिस्फाइड का मतलब क्या होता है, सेटिस्फाइड का मतलब होता है संतुष्ट, सेटिस्फाइड का मतलब क्या होता है, संतुष्ट, ठीक है, संतुष्ट जीवन, जीवन किसके साथ, विथ यानी के साथ, विथ का मतलब साथ या के साथ, हिज वाइफ एंड चिल्ड्रन, उसकी, उसकी पत्नी और, एंड का मतलब होता है और, चिल्ड्रन यानी कि बच्चों के साथ, ठीक है। क्या था, उसके पास एक छोटा लेकिन संतुष्ट जीवन अपनी, उसकी पत्नी और बच्चों के साथ था, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया कि एक गांव में, एक छोटे से गांव में एक पप्पू नाम का किसान रहता था। उसका जीवन जो है छोटा सा था लेकिन संतुष्ट था अपनी पत्नी और अपने बच्चों के साथ। वन डे यानी कि एक दिन, एक दिन पप्पू है ना, जो किसान है उसके बारे में बात हो रही है। Pappu came across a mysterious hen in the forest, है ना। पप्पू को एक दिन क्या हुआ, उसको एक दिन मिस्टीरियस, मिस्टीरियस का मतलब क्या होता है पता है आपको? मिस्टीरियस का मतलब होता है रहस्यमय, ठीक है। तो वन डे यानी कि एक दिन पप्पू को, मिस्टीरियस का मतलब होता है रहस्यमय, ठीक है, रहस्यमयी, रहस्यमयी मुर्गी, हेन का मतलब क्या होता है, मुर्गी, इन यानी कि में, फॉरेस्ट यानी कि जंगल, ठीक है। तो केम अक्रॉस का मतलब क्या, क्या यहाँ पर बन रहा है आप देखिए। केम अक्रॉस का मतलब है एक दिन, अ, मतलब केम अक्रॉस उसे मिली है ना, उस, उसने देखा या उसने पाया, ठीक है।
उसने पाया या उसे मिली क्या? एक रहस्यमयी मुर्गी। कहाँ पे? जंगल में। To his surprise, to his surprise, उसको आश्चर्य हुआ, है ना, उसको आश्चर्य हुआ, आश्चर्य हुआ, टू हिज सरप्राइज, ये इस तरीके से यहाँ पर इस्तेमाल हो रहा है। This hen was different from any other he had seen before, ठीक है। दिस हेन यानी कि यह मुर्गी, यह मुर्गी वॉज यानी कि थी, क्या थी? डिफरेंट यानी कि अलग, फ्रॉम यानी कि से, एनी यानी कि यहाँ पर किसी के तौर पर यूज हो रहा है, कोई के तौर पर नहीं, ठीक है। किसी दूसरी, अदर यानी कि दूसरी, ही यानी कि उसने, हैड सीन यानी कि देखा था, ठीक है, देखा था, ठीक है, बिफोर पहले। तो क्या हुआ देखो, उसको एक रहस्यमयी मुर्गी मिली जंगल में, और वो जो है, ये जो मुर्गी थी वो अलग थी किसी दूसरी मुर्गी से जो उसने इसके पहले देखा था। मतलब इसके हमने सबने मुर्गियां देखी है अपने लाइफ में, ठीक है, लेकिन इसको पप्पू को जो मुर्गी मिली ना वो अलग थी, उसको अलग दिख रही थी वो, ठीक है। It had beautiful golden feathers. Feathers का मतलब क्या होता है? फेदर्स का मतलब होता है पंख, ठीक है। गोल्डन का मतलब क्या होता है? सुनहरा, ठीक है, गोल्डन यानी कि सुनहरा, ब्यूटीफुल यानी कि खूबसूरत, ठीक है, खूबसूरत। हैड, इट हैड, उसके पास था क्या? खूबसूरत सुनहरा पंख। उसके पास क्या था? खूबसूरत सुनहरा पंख था। As Pappu approached the hen, ठीक है, as, uh, as Pappu approached the hen, as यानी कि जैसे, जैसे पप्पू, अप्रोच्ड का मतलब क्या होता है? पहुँचा उसके पास, उसको अप्रोच किया, है ना, पहुँचा, अप्रोच द हेन, मुर्गी के पास, है ना, मुर्गी के पास, जैसे ही पप्पू जो है वो मुर्गी के पास पहुंचा, he noticed something even more astonishing. ठीक है, एस्टॉनिशिंग का मतलब क्या होता है? एस्टॉनिशिंग का मतलब होता है आश्चर्यजनक, है ना, आश्चर्यजनक, एस्टॉनिशिंग इसको पढ़ते हैं। ठीक है, ही नोटिस्ड यानी कि उसने, नोटिस्ड का मतलब होता है ध्यान दिया, ध्यान दिया या ध्यान आकृष्ट हुआ उसका, दिया, समथिंग यानी कि कुछ, इवन मोर यानी कि कुछ और भी, कुछ और, और भी ज्यादा आश्चर्यजनक। उसने क्या, उसने क्या ध्यान दिया, उसको क्या दिखा, कुछ और भी ज्यादा आश्चर्यजनक चीज जो है वो उसको दिखी। ठीक, the hen laid golden eggs. ठीक है, the hen laid golden eggs. The hen यानी कि मुर्गी, मुर्गी की बात हो रही है यहाँ पे, है ना। मुर्गी लेड, मुर्गी जब अंडे देती है ना तो उसको देना कहते हैं। ठीक है, तो लेड यानी कि दिए, क्या, सुनहरे, सुनहरे अंडे, है ना, सुनहरे अंडे। मुर्गी ने क्या दे रखे थे, सुनहरे अंडे दे रखे थे। Overjoyed with his discovery. Overjoyed मतलब का होता है बहुत खुश होकर के, ठीक है, बहुत खुश, है ना। विथ का यानी कि साथ, हिज यानी कि अपने, डिस्कवरी यानी कि खोज, खोज से, अपने डिस्कवरी, अपनी खोज से बहुत खुश, अपनी खोज के साथ वो बहुत खुश हुआ। ठीक है, Pappu took the hen home with him. तो पप्पू ने क्या किया, पप्पू टुक द हेन, है ना, पप्पू बहुत खुश हुआ अपनी खोज, खोज के साथ और टुक ले लिया, है ना, ले लिया किसको, मुर्गी को, घर साथ अपने, है ना? तो अपने घर लेके जाने लगा मुर्गी को, अपने घर अपने साथ ले लिया घर लेके जाने के लिए। किसको? मुर्गी को। फ्रॉम दैट, फ्रॉम का मतलब से, दैट का मतलब, दैट का मतलब वह, ठीक है, या उस, है ना, यहाँ पर उस के तौर पर इस्तेमाल हो रहा है, है ना। फ्रॉम दैट, उससे, from that day on, day यानी कि दिन, उस दिन से एवरी मॉर्निंग यानी कि हर सुबह, हर सुबह द हेन वुड, हेन यानी कि मुर्गी, मुर्गी, hen would lay a shiny golden egg. तो उस दिन से क्या हुआ, हर सुबह जो है, आ, जो मुर्गी है वो क्या करने लगी, ले यानी कि देने लगी, देने लगी क्या, एक सुनहरा, चमकीला और सुनहरा, ठीक है, शाइनी भी था ना, शाइनी का मतलब होता है चमकीला, चमकीला सुनहरा अंडा, ठीक है। क्या हुआ अब उस दिन से क्या हुआ ना कि वो जो मुर्गी है हर दिन एक सुनहरा अंडा देने लगी, चमकीला सुनहरा अंडा देने लगी। विथ ईच, है ना, हर, विथ का मतलब होता है साथ, एग यानी कि अंडा, है ना, अंडे, यहाँ पर अंडे के तौर पर इस लाइन में यूज होगा इसीलिए अंडे लिखा है। Pappu and his family's lives improved, यानी कि पप्पू, पप्पू और उसके, उसके परिवार, फैमिली यानी कि परिवार, परिवार की जिंदगी, लाइव्स यानी कि जिंदगी, इम्प्रूव्ड, इम्प्रूव्ड का मतलब बेहतर होती चली गई, बेहतर होती गई, ठीक है। तो क्या हो रहा था, रोज वो मुर्गी क्या कर रही थी, एक सुनहरा अंडे, अंडा दे रही थी और हर दिन के साथ, हर अंडे के साथ, हर दिन एक अंडा देती, तो हर अंडे के साथ पप्पू और उसके परिवार की जिंदगी जो है वो बेहतर होती गई। They show, sold the eggs and soon had enough money to live comfortably. ध्यान से देखिए, दे यानी कि वे, सोल्ड यानी कि बेचते, द एग्स अंडे, और, और सून यानी कि जल्दी, जल्दी ही, हैड इनफ मनी, इनफ यानी कि पर्याप्त, ठीक है, पर्याप्त, हैड यानी कि, अ, उनके पास हो गया पर्याप्त पैसे, पैसे टू लिव यानी कि जीने के लिए, है ना, जीने के लिए कैसे, कंफर्टेबली यानी कि आरामदायक, आरामदायक, है ना। तो क्या वे अंड, वे अंडे को बेचते और जल्दी ही इससे क्या हुआ, उनके पास, उनके पास क्या हो गया, पर्याप्त धन हो गया आरामदायक जिंदगी जीने के लिए, ठीक है। रोज क्या करता, एक सोने का अंडा बेच देता ले जा करके, उसके तो उससे क्या हुआ, पैसे जमा होने लगे उनके पास से, उनकी जिंदगी क्या होती चली गई, उनकी जिंदगी जो है वो आरामदायक होती चली गई, बहुत कंफर्टेबली जो है वो लोग क्या करने लगे, बहुत कंफर्टेबली वो लोग जीने लगे, आरामदायक उनकी जिंदगी होती चली गई। हाउ एवर, हाउ एवर का मतलब होता है हालाँकि, ठीक है, हालाँकि, हालाँकि as time went on, as time went on, जैसे समय बीतता गया, वेंट ऑन यानी कि बीतता गया, ये पूरा ऐसे ही यूज हो रहा है, ठीक है। पप्पू ग्रू ग्रीडी, पप्पू क्या हो गया, पप्पू ग्रू मतलब बन गया या होने लगा या बढ़ गया, है ना, बढ़ने लगा इस तरीके से। पप्पू बनता गया, इसको ऐसे कर दो, बनता गया क्या, ग्रीडी यानी कि लालची। क्या बनता चला गया पप्पू, लालची होता चला गया। He wanted to have all the golden eggs at once, ठीक है। ही यानी कि वह, वांटेड यानी कि चाहता था, टू हैव यानी कि पाने को, पाने को, ऑल यानी कि सारे, गोल्डन सुनहरे, गोल्डन यानी कि सुनहरे अंडे, एट वंस यानी कि एक ही बार में, ठीक है, एक ही बार में, instead of waiting for one every day. Instead यानी कि के बजाय, के बजाय, है ना, वेटिंग इंतजार, इंतजार, इंतजार के लिए, फॉर का मतलब के लिए, वन यानी कि एक, हर दिन, है ना। क्या मतलब हो रहा है इसका कि वो क्या, वो लालची बनता चला गया, वह सारे सुनहरे अंडे एक ही बार में पाने, पाना चाहता था, हर दिन एक अंडे के अंत-, इंतजार किए बजाय, हर दिन एक अंडे के लिए वो इंतजार नहीं करना चाहता था, वो चाहता था कि सारे अंडे उसको एक ही बार में मिल जाए। Thinking there must be a heap, thinking यानी कि सोचते हुए, सोचते हुए वहाँ मस्ट यानी कि जरूर होना चा-, एक हीप यानी कि ढेर, ठीक है, ढेर होना चाहिए, है ना, होना चाहिए का यहाँ पर सेंस निकल रहा है, वो एक ढेर होना चाहिए of golden eggs inside the hen, सुनहरे अंडों का, है ना, सुनहरे अंडों का इनसाइड यानी कि अंदर, अंदर में किसके, मुर्गी के, मुर्गी के। मतलब उसने सोचा ना कि अंदर जो है वो क्या होगा, एक ढेर होगा सोने के अंडों का, सुनहरे सोने के अंडों का मुर्गी के अंदर, है ना, मुर्गी के अंदर में एक ढेर होगा सुनहरे सोने के अंडों का, वो ये सोचने लगा, ठीक है। अब देखो उसने क्या किया, ही डिसाइडेड, ही डिसाइडेड, to take a different approach, है ना। He decided to take a different approach. उसने डिसाइडेड का यानी कि तय किया, तय किया, उसने तय किया टू टेक लेने को, लेने का एक डिफरेंट यानी कि अलग, अप्रोच का मतलब होता है तरीका, है ना, एक अलग नजरिया से कोई एक नया चीज ट्राई करना, एक अलग तरीका, एक अलग, अलग तरीका जो है उसने लेने का डिसाइड किया। इन हिज इम्पेशंस, मतलब इन हिज इम्पेशंस यानी कि अपने, अपने अधैर्य में, है ना, अधीरता में, अधीरता इन यानी कि में, अपने अधीरता में Pappu decided to cut the hen. Pappu decided यानी कि तय करता, है ना, तय किया, पप्पू डिसाइडेड तय किया, पप्पू ने तय किया टू कट यानी कि काटने का, काटने का किसको, द हेन यानी कि मुर्गी को। वो सोचा अब काट देंगे उसको, मुर्गी को, ठीक है। Hoping to find a treasure hidden inside, hoping यानी कि आशा करते हुए, आशा करते हुए, टू फाइंड यानी कि मिलने का, मिलने का क्या, एक ट्रेजर यानी कि खजाना, ठीक है, खजाना हिडन इनसाइड, हिडन यानी कि छुपा हुआ, इनसाइड यानी कि अंदर में। उसको लगा भाई ये रोज रोज सोने के अंडे दे रही है, ठीक है, ये क्या दे रही है, ये रोज रोज सोने के अंडे दे रही है, मतलब जाहिर सी बात है इसके अंदर तो कोई बढ़िया खजाना होगा, मतलब ढेर सारे अंडे जो हैं इसके अंदर होने ही होने हैं, ठीक है। When Pappu cut the hen, जब पप्पू पप्पू ने कट द हेन यानी कि काटा मुर्गी को, है ना, मुर्गी को। He found nothing but ordinary organs. He found यानी कि उसने पाया, फाउंड यानी कि पाया, नथिंग कुछ नहीं, लेकिन कुछ तो मिलेगा ना अंदर, लेकिन ऑर्डिनरी ऑर्गन्स, ऑर्डिनरी मतलब आम से, है ना, जो नॉर्मल होते हैं सबके अंदर, है ना, अंग। उसने उसको क्या मिला? अब एक मुर्गी कटता है तो उसके अंदर क्या मिलता है? नॉर्मल से अंग मिलते हैं ना, तो पप्पू को भी क्या मिला? नॉर्मल से अंग मिले। The hen lay lifeless before him. मुर्गी, मुर्गी तो मर गई बेचारी, मुर्गी ले यानी कि पड़ी रही, लाइफलेस यानी कि बिना जीवन के, निर्जीव, ठीक है, निर्जीव, बिफोर हिम उसके सामने, ठीक है। मुर्गी बेचारी हो गया उसका काम तमाम, है ना, उसके सामने वो बिना जीवन के लाइफलेस यानी कि निर्जीव पड़ी रही। एंड ही रियलाइज्ड, और उसे एहसास हुआ, एहसास हुआ, रियलाइज्ड, एहसास हुआ। किस चीज का एहसास हुआ भाई पप्पू को? हिज मिस्टेक, यानी कि अपनी गलती का, अपनी मिस्टेक यानी कि गलती का। क्या हुआ उसको? मुर्गी तो मर गई, आंख के सामने मर गई वो बेचारी, है ना, और उसको, उसको जब मर गई वो तो उसको अपनी गलती का एहसास हुआ। With full of regret he understood, साथ, विथ का मतलब साथ, फुल ऑफ रिग्रेट यानी कि पूरे, रिग्रेट यानी कि पछतावा, ठीक है, रिग्रेट का मतलब क्या होता है? पूरे पछतावे के साथ उसे ही अंडरस्टूड मतलब उसे समझ आया। मैक्सिमम लोगों के साथ यही होता है, पता है, मैक्सिमम लोगों के साथ पूरे मतलब उसको गलती का एहसास हुआ पूरे पछतावे के साथ, that his greed had cost him a valuable source of income, कि उसकी, उसका लालच, ग्रीड यानी कि लालच, हैड कॉस्ट हिम, उसे महंगा पड़ा, है ना, महंगा पड़ा, यहाँ पर उसे जो है वो यहाँ आ जाएगा, ठीक है, महंगा पड़ा, had cost him a valuable source of income, मतलब एक वैल्यूएबल यानी कि कीमती, कीमती सोर्स ऑफ इनकम, स्रोत, ठीक है। क्या होता है सोर्स का मतलब क्या होता है? जरिया या स्रोत, है ना, जरिया आप याद रखिए, स्रोत काफी डिफिकल्ट हो जाएगा आपके लिए। जरिया क्या, आय का, इनकम यानी कि आय, है ना। उसे महंगा पड़ा एक कीमती जरिया, सो उसका, उसका, उसके लालच की वजह से उसका जो कीमती जरिया था आय का, वो उसको महंगा पड़ गया, है ना, उसने उसको खो दिया। तो मोरल ऑफ द स्टोरी क्या है, यानी कि ये कहानी हमें क्या सिखाती है, इस कहानी से हमें क्या सीख मिलती है? Greed can lead to foolish decisions. Greed यानी कि लालच, लालच कैन यानी कि सकता है, है ना, लीड यानी कि lead to foolish decision, foolish यानी कि मूर्खता वाला, डिसीजन यानी कि निर्णय, ठीक है, लीड टू यानी कि आ, लेने के लिए प्रेरित करता है, या आप ले लेते हैं, या बढ़ाता है, है ना, या राह दिखाता है, कह लीजिए राह दिखाता है, है ना, दिखा, दिखा सकता है, राह दिखा सकता है, है ना, रिजल्ट हो सकता है, कारण, या इसको कारण कर लीजिए कि कारण, है ना। लालच जो है मूर्खता वाला डिसीजन लेने का कारण बन सकता है। And cause us to lose what we have, और, और कारण बन सकता है अस, हमारे, हमारे टू लूज, खोने का, व्हाट वी हैव, जो हमारे पास है, मतलब जो है वो भी चल जाएगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि लालच आ गया, तो लालच आ गया तो ज्यादा चीज चाहिए, अब, अब ज्यादा चीज चाहिए तो ज्यादा चीज दाव पे लगानी पड़ेगी, और जब दाव पे लगाओगे तो लालच कंप्लीट हुआ कि हुआ नहीं हुआ वो नहीं पता, जिंदगी जरूर खराब हो जाएगी, है ना। फिर importance of appreciating and being satisfied, इम्पोर्टेंस, यानी कि इम्पोर्टेंस ऑफ एप्रिशिएटिंग। एप्रिशिएटिंग का मतलब होता है वाहवाही देना या एक तरीके से खुश रहना, बेसिकली जो आपके पास है उसके उसको लेकर के खुश रहना, ठीक है, उसको लेकर के जो आपके पास है उसको लेकर के खुश रहना या अप्रिशिएट करना या तारीफ करना, है ना। इम्पोर्टेंस ऑफ तारीफ, एप्रिशिएशन, है ना, तारीफ और होना, बीइंग सेटिस्फाइड यानी कि संतुष्ट, है ना। महत्व, इम्पोर्टेंस ऑफ का, है ना, इम्पोर्टेंस ऑफ सेटिस्फाइड होना, संतुष्ट होना और तारीफ करना अब जो चीज आपके पास है, with what we already possess, यानी कि जो हमारे पास ऑलरेडी है, जो हमारे पास, जो हमारे साथ पहले से है, है ना, जो हमारे पास पहले से है, rather than always yearning for more. More यानी कि ज्यादा, फॉर यानी कि लिए या के लिए, yearning, rather than always yearning, चाहत, हमेशा, हमेशा से, रैदर यानी कि बजाय, है ना, संतुष्ट रहना जो हमारे पास पहले से है उससे, तो उसके के बजाय, मतलब हमेशा ज्यादा के लिए चाहत करने के बजाय जो हमारे पास ऑलरेडी है उससे संतुष्ट रहना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हमेशा ज्यादा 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 चाहिए, ज्यादा चाहिए, ये करने के बजाय संतुष्ट रहना चाहिए जो हमारे पास ऑलरेडी है उससे, राइट। थी आज की क्लास। क्लास कैसी लगी ये बात मुझे कमेंट करके बताना बिल्कुल मत भूलिएगा। क्लास बढ़िया लगी है तो क्लास को लाइक करना है, शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप देख रहे हैं Be Banker spoken English class, जल्दी से कर लीजिए इस चैनल को सब्सक्राइब। और जैसा कि आप जानते हैं मैं हूं प्रीति मैम। चलिए अब मैं आपको बताती हूं कि ऐप में बेसिकली आपको काम कैसे करना है ताकि आप जो है ऐप का मैक्सिमम बेनिफिट उठा सकें। सबसे पहले मैं बता दूं, कोर्स जो है वो आ रही है बढ़िया वाली, जो कि है बेसिक से प्रो, जी हाँ, अगर आपको लगता है कि आपको बेसिक से लेकर के बिल्कुल ही प्रो लेवल तक अंग्रेजी बोलना है, सीखने की शुरुआत करनी है बेसिक से और बन जाना है प्रो, तो ये है बेसिक से प्रो स्पोकन इंग्लिश कोर्स। बहुत ही बढ़िया कोर्स, थ्री ट्रिपल नाइन का कोर्स है, लेकिन क्योंकि जैसा कि आप सबको पता है कि ये अभी लॉन्च होने वाला है, लॉन्च हो रहा है, तो ये अभी आपको कराया जा रहा है मात्र थ्री डबल नाइन में। यानी कि ये थ्री ट्रिपल नाइन का कोर्स है ना, अब इस एक आखिर वाले नाइन को ऐसे काट दो तो थ्री थ्री डबल नाइन का कोर्स ये बन जाएगा और ये आपको अभी कराया जा रहा है। अंग्रेजी बोलने का जबरदस्त मौका है, ऑब्वियस सी बात है, लॉन्चिंग ऑफर है तो लिमिटेड पीरियड ऑफर है भाई, लिमिटेड पीरियड ऑफर है, लॉन्चिंग ऑफर है बेसिकली। इसके अलावा ये है हमारी ऐप, Be Banker English की ऐप, जो कुछ ऐसी ऐसी दिखती होगी अब आपको, अगर आपके मोबाइल पे ये ऑलरेडी है तो, क्योंकि ऐप जो है वो बिल्कुल नए रूप में आ चुकी है, आप सबको जैसा कि पता है। और इसके अलावा इंग्लिश रीडिंग की कोर्स अगर आपको करनी है, बहुत दिनों से आपका मन था कि मैम रीडिंग की कोर्स करा दीजिए, रीडिंग की कोर्स करा दीजिए, तो रीडिंग की, इंग्लिश रीडिंग की कोर्स भी जो है वो आ रही है। ये टू ट्रिपल नाइन है जो है। ऐसे मैं बता दूं, जिस भी कोर्स के बारे में मैं बता रही हूं उसकी जो बुकिंग लाइन है, उसकी जो एडमिशन लिंक है वो ऑन हो चुकी है। आठ तारीख से कोर्स आ रही है, आठ मार्च दो हज़ार तेईस से आपको ये सारी कोर्सेज मिलना शुरू हो जाएंगी। एडमिशन की जो लिंक है वो ऑन है, ठीक है, आप अभी जाकर के एडमिशन ले सकते हैं। क्लासेस आपकी आठ मार्च से चालू होने वाली हैं, आपको क्लासेस मिलने लगेंगी। तो इंग्लिश रीडिंग की कोर्स की अगर मैं बात करूं तो ये टू ट्रिपल नाइन का कोर्स आपको कराया जाएगा, मात्र कराया जा रहा है मात्र टू डबल नाइन में। ये भी अगेन लिमिटेड पीरियड ऑफर है भाई, तो जल्दी कर लीजिए। दो महीने की कोर्स है और बाकी जो भी डिटेल्स हैं कोर्स से संबंधित वो जैसे ही आप ऐप पे जाओगे आपको सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। इंग्लिश ग्रामर की कोर्स, ग्रामर की भी बहुत ज्यादा आप लोगों की आ रही थी बात कि मैम ग्रामर के कोर्स करा दो, मतलब ऐसे लोग जिनको एक नॉर्मल सा ग्रामर का कोर्स करना है क्योंकि उन्हें लगता है कि ग्रामर उनकी उतनी बढ़िया नहीं है। जाहिर सी बात है कि आप स्पोकन और ग्रामर दोनों का कोर्स कर लोगे तो आपकी अंग्रेजी की मजबूती जो है उसकी तो क्या बात हो जाएगी। तो ग्रामर की कोर्स भी है थ्री फोर डबल नाइन, लेकिन अभी कराई जा रही है लॉन्चिंग ऑफर के तहत मात्र थ्री फोर्टी नाइन में। याद रखिएगा, जिस भी कोर्स के बारे में बता रही हूँ सारे कोर्सेज का जो ये ऑफर प्राइस है वो लिमिटेड पीरियड के लिए है, सीमित समय के लिए है, तो इस सीमित समय का लाभ उठाएं और जल्दी से जल्दी अपनी एडमिशन कराएं। और फिलहाल प्रीमियम स्पोकन इंग्लिश की बैच तो आपकी चली रही है, ये वाली कोर्स जो है ये तो हो ही रहा है अभी, इसका आपको पता ही है टू फोर नाइन नाइन का कोर्स जो है वो कराया जा रहा है मात्र टू फोर्टी नाइन में। तो इसके लिए तो आपको ऑलरेडी पता ही है, इसके बारे में तो मैं आपको बताती ही हूँ। और बेसिक से प्रो कोर्स के बारे में मैंने आपको बता दिया ऑलरेडी। थ्री ट्रिपल नाइन का कोर्स कराया जा रहा है मात्र थ्री डबल नाइन में। इसके अलावा अगर आप बैंक या एसएससी के अंग्रेजी की तैयारी करना चाहते हैं तो ये है संजीव सर का कोर्स, एसएससी इंग्लिश का कोर्स। इसमें आपको एसएससी की जो भी अंग्रेजी की रिक्वायरमेंट है वो आपकी इस कोर्स से पूरी हो जाएगी। और अगर आप कर रहे हैं बैंक की तैयारी, बैंकिंग इंग्लिश अगर आपको लगती है मुश्किल, आपको लगता है कि कहीं इंग्लिश के वजह से सिलेक्शन हमारा रुक ना जाए, तो बैंकिंग इंग्लिश का कोर्स जो है ये भी आ रहा है। तो एसएससी इंग्लिश का कोर्स फाइव ट्रिपल नाइन का मात्र फाइव नाइन्टी नाइन में, और बैंक इंग्लिश का कोर्स फाइव ट्रिपल नाइन मात्र फाइव नाइन्टी नाइन में संजीव सर द्वारा कराया जाएगा। ये ये भी लॉन्चिंग ऑफर है, आठ से इसकी भी क्लासेस आ जाएंगी आठ मार्च दो हज़ार तेईस से। अगेन लिमिटेड पीरियड ऑफर है क्योंकि लॉन्च हो रहा है जस्ट, ठीक है, तो लिमिटेड पीरियड ऑफर है, जल्दी से आपको इसका लाभ उठा लेना है। अब बताती हूं मैं आपको कि आपको ऐप कैसे डाउनलोड करना है। गूगल प्ले स्टोर पर जाइए, जाने के बाद वहां पर लिखिए Be Banker. आपको जो है यहाँ पर कुछ ऐसा दिखेगा, Be Banker हमारी ऐप जो है कुछ ऐसी दिख जाएगी आपको। ये सारे आपके रेफरेंस के लिए हमने मतलब बता रखे हैं कि सैंपल क्या है ऐप के अंदर। तो यहाँ से आपको कर लेना है ऐप को डाउनलोड और इंस्टॉल अपनी फोन पर। इसके बाद आप क्या करोगे, आप नए स्टूडेंट हो, आप पहली बार आ रहे हो इस ऐप पर, आप पहली बार इस ऐप को अपने फोन पर डाउनलोड या इंस्टॉल कर रहे हो, तो आप क्या हो, आप हो नए स्टूडेंट। तो आपको न्यू स्टूडेंट पर क्लिक करना है। फिर कुछ बेसिक डिटेल्स आपकी, जैसे कि आपका नाम, आपका नंबर, आपका ईमेल आईडी वगैरह डाल करके आपको रजिस्टर कर लेना है। रजिस्टर कर लीजिएगा तो आपका रजिस्ट्रेशन हो गया। उसके बाद आप ऐप के अंदर चले जाओगे। अगर स्पोकन इंग्लिश की कोर्स करनी है तो ये सबसे पहले वाला जो टाइल आपको दिख रहा है स्पोकन इंग्लिश कोर्स का, इस पर क्लिक करेंगे। रीडिंग की कोर्स करनी है तो रीडिंग वाले पर क्लिक करेंगे। ग्रामर की कोर्स करनी है तो ग्रामर वाले पर क्लिक करेंगे। दूसरे एग्जाम जैसे एसएससी और बैंक ये सब की तैयारी कर रहे हैं तो इस पर चले जाएंगे। अगर आपको ई बुक्स चाहिए हमारी तो बीबी स्टोर पर चले जाएंगे, राइट। तो ये सारी चीजें आप अपने हिसाब से जो कोर्स आपको करना है आपको इसके अंदर फिर सारी डिटेल्स मिल जाएंगी, अपकमिंग कोर्स की भी और जो कोर्स अभी चल रही है उसकी भी। अब बता दूं मैं प्रीमियम स्पोकन इंग्लिश का, जैसे ही आप स्पोकन इंग्लिश वाले टाइल पे जाओगे, प्रीमियम स्पोकन इंग्लिश का बैच जो कि अभी ऑनगोइंग है, इस कोर्स के बारे में आप यहाँ पर सारी डिटेल्स पढ़ सकते हो, क्या कोर्स है, कितने दिनों का है, इसकी वैलिडिटी कितने दिनों की है। तो व्यू डिटेल्स पर जाओगे तो ये और बढ़िया तरीके से आपको दिख जाएगा। आप डेमो देख सकते हो, डेमो देख सकते हैं। बाय नाउ पर क्लिक करके आप बाय नाउ कर सकते हो। जैसे ही बाय नाउ पर आप क्लिक करोगे आप सीधे इस वाले पेज पर पहुंच जाओगे जहां पर पे ऑनलाइन पर क्लिक करके आप पेमेंट कर सकते हो। 249 आपको यहाँ पर दिख जाएगा प्राइस। इसको आप क्लिक करके यहाँ पर जो है वो पेमेंट कर सकते हो। आप इसको जैसे ही क्लिक करोगे तो आप पेमेंट पेज पर पहुंच जाओगे। किसको? पे ऑनलाइन को क्लिक करते के साथ। पेमेंट पेज पे पहुंचने के बाद आप अपने फोन पे, गूगल पे, Paytm, net banking, credit card, debit card, सारे ऑप्शंस है, सारे ऑप्शंस है ना, नेट बैंकिंग, सारे ऑप्शंस, जो भी ऑप्शन आपको आ, समझता हो या जो भी ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है उसका इस्तेमाल करके आप पे नाउ पर क्लिक करेंगे और आपकी पेमेंट हो जाएगी और आपका कोर्स एक्टिवेट हो जाएगा, आपका कोर्स जो है वो चालू हो जाएगा। तो इसके अलावा भी अगर कोई दिक्कत आती है तो मैं आपको बताऊंगी उसके बारे में क्या करना है। तो जैसे ही आपका पेमेंट एक बारी हो जाएगा तो आपको आपकी जो भी कोर्स आपने ली है वो आपको ऐसे दिखेगी, व्यू कोर्स जैसे दिख जाएगी। इस पे आप क्लिक करोगे तो रिकॉर्डेड वाले सेक्शन में आप आ जाओगे, इसको क्लिक करोगे फिर आपको यहाँ पर पूरी लिस्ट मिल जाएगी। ये पूरी लिस्ट आपको यहाँ पर मिल जाएगी जहां पर आपको डेमो वीडियो दिख जाएगा, फिर आपको दिख जाएगा क्लास वन के बारे में, उसका क्लास वन देख लिया, उसका पीडीएफ आप देख सकते हो पीडीएफ पर क्लिक करके। वैसे ही class two, class three, class four और उस सारे का पीडीएफ भी जो है उसके साथ ही साथ आपको पढ़ते चलना है, बिकॉज दिस इज इंपॉर्टेंट. आपने सेशन ज्वाइन किया, आपने सेशन देखा, वीडियो देखी आपने, उसका पीडीएफ भी देखना इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा भी कोई दिक्कत आ रही हो तो ये वाला जो है वो पेड कोर्सेज के लिए हेल्पलाइन नंबर है। इस नंबर पर आप व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। व्हाट्सएप मैसेज आप करेंगे सुबह दस से शाम के छह बजे तक, जो भी आपकी समस्या होगी उसको लिख करके व्हाट्सएप मैसेज आपने करना है, आपको वहां पर समाधान मिल जाएगा। इसके अलावा आपको अगर ई बुक्स हमारी चाहिए तो ऐप पे बता दिया कैसे लेना है। अभी इस वेबसाइट पे जाकर के भी आप जो है हमारी ई बुक्स ले सकते हो, जो सी भी ई बुक आपको ज़रूरत है, टेंसेस की, ग्रामर की, स्पोकन इंग्लिश की, जो भी आपको ज़रूरत है, वोकैबुलरी की, वो आप यहाँ से ले सकते हो। लेकिन ई बुक लेने के बाद ई बुक को डाउनलोड अपने फ़ोन पर करना ज़रूरी है, बिकॉज डाउनलोड नहीं करोगे तो ई बुक कहाँ से मिलेगी फिर, ठीक है। तो चाहे ऐप से ले रहे हो चाहे वेबसाइट से ले रहे हो, दोनों ही जगहों में पेमेंट करने के बाद ई बुक को अपने फ़ोन पर ज़रूर से ज़रूर डाउनलोड कर ले, राइट। तो चलिए भाई, इसके अलावा अगर आप तक अभी ने व्हाट्सएप ग्रुप अपने ज्वाइन नहीं किया है तो ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम का चैनल इस लिंक के जरिए ज्वाइन करिएगा। Be Banker English क्लासेस के नाम से टेलीग्राम का चैनल है, यही ऑफिशियल चैनल है। इसके अलावा कोई भी आपको ये क्लेम करता हुआ दिख जाए कि वो बी बैंकर की ओर से है या प्रीति मैम की टीम की ओर से है, तो ये बिल्कुल वो लोग फर्जी हैं। तो आपको ऑफिशियल चैनल के साथ जुड़ना है, Be Banker English क्लासेस, तो ऑफिशियल को ही ज्वाइन करें, ये आपके लिए तभी आपके लिए बेनिफिशियल होगा। और मैं आपसे मिलूंगी आपकी अगली क्लास में। Till then, thank you so much for watching. Stay tuned to Be Banker spoken English class.